जै श्री राम मित्रो माया रगुविर सिंग जड़े जा आली के दिनों में एक विवाद शुरू हुआ है गुर्महर कौर नाम की एक ब्रमित बहन है जो ये कह रही है कि मेरे पिता को पाकिस्तान ने नहीं वारा था कि उस बेहन का कहना है कि मेरे पिता को युद्द ने वारा था देखिए इसके पिता फोज में थे इस पाकिस्तान नाम के देश के कारण हमारे हज्जारों फोजी सहीद हो चुके हैं जैसे इनके पिता सहीद हुए थे वैसे ही केप्टन सोरब कालिया जिसको इन पाकिस्तानी कुट्तों ने इतना बहरेमी से तड़पा तड़पा कर मारा था इनके कान में गरम रोड गुसाए गए थे इनकी आँखे फोड़ दी गए थी और इस वैसी तरीके से उनको मारा गया तो क्या आप सोरब कालिया की जिम्मेदार आप किसको मानोगे मैं उस बहन से ये गुर्महर को जो भी है उससे में ये पूछना चाहूंगा मेरी बात आप उस तक कहुंचाना कि सोरब कालिया की मौत का जिम्मेदार वो किसे मानती है पाकिस्तान को या उसके लिए भी कोई और जिम्मेदार है उसी तरह सुदाकरण सिंग जिसका सरकाट के वो कुट्टे ले गए वो सहीद जो हुए भारत के लिए ऐसे बेतुके बयान ये वामपंतियों के बहकावे में आकर या किसी भी राजकिय पार्टी के बहकावे में आकर ये लड़की जो इतना बोल रही है क्या उसके पिता जिन्दा होते तो उसकी आखे और उसका सरसर्म से नहीं जुख जाता अपने उस सहीद पिता को याद करो उसकी सहीदी को इस तरह से इन कुत्तों के बहकावे में आकर तुम भारत को बदना मत करो ये सब राज किया सड़ेंद रहे देखिए पहले कनया कुमार आता है है उसके बाद रोहित वेमूला क्या क्या नाम है इनके उसके बाद ये उमर खालीद कौन है ये सब और आप आप उठके आ गई क्या नाम है आपका गुरमहर कौर क्या ये देश आपके बाद की जागिर है क्या है आप मेरे देश को गाली दो मेरे धर्म को गाली दो आपकी अभी विक्ति की आ जादी और अगर हम मेंसे कोई आपको गाली बके गाली बोले है तो इस देश का माहुल खराब हो जाता है हम गुंडे हो जाते है हम भगवेधा अगर हम घाली का जवाब गोली से देते हैं तो आप लोगों की हमन नहीं होती मेरे देस के खिलाब बोलने की मेरे दर्म के खिलाब बोलने की तो रस्टवादि यूह अनौ यहां से जाग deeply ओ कर रहा हैं थांगे मेलाम रहा है तो को हम आएंगे मैदान में देखिए अब तो जंग जिट चुकी है अब हर्ट कुत्था पहुunk रहा है बोल रहें अब जल्ड पैदा करेंगे आप पैदा करो हम सिवाजी पैदा करेंगे उस का हम खुले दिल से समर्दम करते हैं जब भी हमारी जरूरत पड़े हमें बताना लेकिन अब हिंदुस्तान का अपमान हम नहीं सहेंगे और सहीदों के नाम पर जो यह राजनीती हो रही है उस राजनेतिक लोगों से भी मैं कहना चाहूंगा कि इतनी गंदे हद तक मत उत्रों मिल वोट वाट के खातिर कि तुम लोगोंने पाकिस्तान को अपना बाप बना के रखा है तुम लोग वह हो जो अगरृइंगे कeking तुम लोग अपने baat आपको भी पहचानने से मना कर दोगे कि यह मेरा बाप नहीं है तो पाकिस्तान को अपना बाप मनने वालों संबल जाओ हम कोई राजगिय लोग नहीं है लेकिन देश और धर्म के लिए हम मर भी सकते हैं और मार भी सकते हैं तक भी पहुचाना और वो उमर खालित नाम का जो कुट्ता है उसको भी बोलना कि जितने भी दिन है तुँ यह भारत में भी बोल सकता है तो यही चीज़ पाकिस्तान में बोलकर दिखा पाकिस्तान के खिलाब बोलकर दिखा तो तुम्हें कौन से आज़ादी चाहिए वह क्या चीज़ होती है लोग तंत्र का फायदा उठाकर इस देश को बदनाम करने की कोशिश मत करो वरना हर घर में सिवाजी पैदा होगा यह वीरों की भूमी है संबल जाओ जैश्री राम हर हर मादेव